संपूर्ण शराबबंदी के बाद में छह सालों बाद एक ऐसा रिकॉर्ड कायम हुआ बिहार में जो आज तक नहीं देखा गया। लगातार लोगों को मौत के नींद को सुलाने वाले अब लोगों पर कार्रवाई जारी। चिराग पासवान के भाई प्रिंस राज ने यह राज्यपाल को ज्ञापन सौंपे जाने के बाद में कहा कि बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए, यही हम लोगों की भी ख्वाहिश है। बड़ी खबर सामने आई। कुमार को लेकर के क्या है नई खबर और नीतीश कुमार ने किस तरीके से अपने लोगों को मजबूत किया और कहा कि हमने किसी को नहीं कहा कि शराब पिए और ऐसे में हम विचार करेंगे ये वक्त के साथ। तेजस्वी के क्यों जो बोल है वो बदल गए, जो तेजस्वी सत्ता में नहीं थे उसके द्वारा कहा जाता था कि सब कुछ बदल दिया जाए और आज ऐसा क्यों जो चीज़ों को बदला जा रहा है। चीन को लेकर के सरकार की नीतियां नरम क्यों पड़ रही हैं और इसके साथ ही क्या सचमुच चीन भारत पर हमले की तैयारी कर रहा है। और इसके साथ आज की बड़ी खबर में बात करेंगे चुनावी जनसभाओं और 2023 के तैयारी में जुटे अमित शाह आज दोबारा, जी हां, चुनावी माहौल के रंग में ढले हुए दिखाई दिए। और इसके साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत होगी कैसे इस वक्त जीतन राम मांझी जो है अपने आप को आज बचाते हुए मीडिया के कैमरे के सामने से निकले। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि पेपर में आकर के बयान नहीं दे सकते उस वक्त जब हम सत्ता में रहते हैं, लेकिन जब सत्ता से बाहर हो जाते हैं तो हमें देने का अधिकार है। ममता बनर्जी के विधायकों को तोड़ करके एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी अपना जो मजबूती है वो करना चाहती है। और इसके साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत होगी कि बिहार में होने वाले नगर निगम के चुनाव में किस तरीके से डाले गए वोट और ईवीएम मशीनों के बॉक्स में कैद हुए कई प्रत्याशियों की किस्मत। साथ ही साथ सड़क दुर्घटनाएं ज़्यादातर बढ़ गई है, जिसके कारण लोगों को सड़कों पर स्लो स्पीड में चलने की जो दिशा निर्देश है वो जारी की गई है। तो छोटी बड़ी सभी खबरों पर विस्तार से डालेंगे नज़र, उससे पहले वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। बड़ी खबर निकलकर सामने आई नीतीश कुमार को लेकर के। नीतीश कुमार ने कहा है कि मुआवजा देना है या नहीं देना है, इसके ऊपर एक बार फिर से विचार किया जाएगा। ऐसे में नीतीश कुमार ने मानो जैसे भारतीय जनता पार्टी और सभी पार्टियों को चुप कर दिया हो। नीतीश कुमार ने सदन में यह भी कहा कि जब आप हमारे साथ थे तो हमने इस कानून को लागू किया था, कहिए तो मैं इस कानून को वापस भी कर देता हूं। नीतीश कुमार के इस बयान को सुनते हुए बीजेपी ने कहा कि कानून को वापसी, वा, वापस करने की बात नहीं कही जा रही। वहीं राजद समेत जो बीजेपी के कई विधायक हैं उन्होंने इस बात का समर्थन भी किया। खुद जीतन राम मांझी ने इस बात का समर्थन किया कि बिहार में पुनः शराबबंदी कानून को हटा देना ही एक सबसे बड़ा कदम होगा, क्योंकि शराबबंदी हटा देने से प्रदेश को राजस्व की प्राप्ति होगी और इसके साथ साथ बिहार में रोजगार समेत तमाम विभिन्न चीज़ों पर आगे आने वाले वक्त में फोकस किया जा सकता है। लेकिन नीतीश कुमार के इस बयान से कहीं ना कहीं बीजेपी असहज दिखाई दी और बीजेपी ने उनके इस बयानों से अपने आप को दूर रखते हुए दिखाई दिया।
चिराग पासवान भारतीय जनता पार्टी के अगले कैंडिडेट हैं और ऐसे में चिराग पासवान के चेहरों को चमकाने की बीजेपी के तरफ से ख्वाहिशें तेज कर दी गई है। चिराग पासवान छपरा पहुंचे, जहां नीतीश कुमार पर जबरदस्त हमला बोला गया और चिराग पासवान के तमाम सांसद जो पहले पशुपति पारसनाथ में चले गए हैं, उन्होंने बड़े बड़े बयान दिए और बड़े बड़ी बातों को रखते हुए उन्होंने साफ शब्दों में एक बात कही, एक सुर में एक बात कही कि अगर आप चाहते हैं, अगर आप चीज़ों को बदलना चाहते हैं तो जिस तरीके से बिहार में लोगों की मौत हो रही है, इसके बाद में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाना चाहिए। और अगर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाता है तो प्रदेश की जनता की जान कम से कम सुरक्षित हो सकेगी। चिराग पासवान और पशुपति पारसनाथ की जो बयान था वो कहीं ना कहीं सिमिलर दिखाई दिया और इस बयान से भी जनता जो है वो साफ शब्दों में जो है इंटरेक्ट कर पा रही है एक दूसरे से। तो क्या आपको लगता है क्या राष्ट्रपति शासन लागू होना चाहिए? और बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त, जी हाँ, भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के। भारत जोड़ो यात्रा को मिल रही मजबूती के साथ साथ राहुल गांधी की ताकतें मजबूत करने की कोशिश हो रही है। ऐसे में राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के साथ इसे कैसे सुचारू ढंग से लागू करना है, इसके साथ कैसे इसे बेहतर बनाना है, यह तमाम चीज़ों को लेकर के उन्होंने कहा। 101 दिन आज पूरा हुआ, उन्होंने आज भगवान का स्लोगन किया और इसके बाद में इस यात्रा को आगे आने वाले वक्त में और तेजी से आगे बढ़ाने की चाहतों को रखा। उन्होंने कहा कि हमारी एक एक पल, एक एक लिए मिनट जो है वो लोगों के लिए समर्पित है। हम पैदल चल रहे हैं इसलिए ताकि हमारी बातों को जनता तक रखा जा सके, क्योंकि हमारी बातों को बंद कर दिया गया है, हमारी बातों को पहुंचने नहीं दिया जा रहा है। और ऐसे में जब हमारी बातें नहीं पहुंच, मानो जैसे आप सब कुछ मान लिया हो कि भारत जोड़ो यात्रा को देर और मजबूती मिलनी चाहिए और इसके साथ उनके द्वारा विभिन्न प्रकार से और भी चीज़ों पर अपनी बातों को रखा जा रहा है ताकि भारत जोड़ो यात्रा को मजबूती दी जा सके। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि अब संपूर्ण शराबबंदी कानून को लेकर के उठते सवाल जवाब के बीच में बिहार के लोगों को जहरीली शराब के सेवन के बाद में मौत की नींद सुलाने वाले इस शराब के तमाम तस्करों पर कार्रवाई तेज कर दी गई है। और ऐसे तस्कर जो शराब बेचते हैं, बड़ी खेप मंगाते हैं, इन तस्करों की गिरफ्तारी तेजी से की जा रही है। छपरा, पटना, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, इसके साथ बिहार के कोने कोने से इन तस्करों को घेरा जा रहा है और इन तस्करों को गिरफ्तार किया जा रहा है जो शराब को बेचते थे। और ऐसे में इन सभी लोगों की गिरफ्तारी की जाने के बाद में अब कार्रवाई का सिलसिला भी जारी होगा। जिन्होंने बेकसूरों का जान लिया, जिन्होंने बिना कुछ सोचे समझे जहरीली शराबों को मानो जैसे पानी के भाव में बहा दिया, अपने पूंजियों को वापस लाने के लिए, लोगों को मारने के लिए, तो ऐसे लोगों पर भी कहीं ना कहीं दाग लगता है कि आप शराब क्यों पीते हैं और शराब एक गंदी चीज़ है। ऐसे पीने वाले लोगों पर भी बतर।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि अब जो है फिर से बड़ी शुरुआत की गई है बड़ी चीज़ों को लेकर के। दोस्तों, आज एक बार फिर जो है वो चीज़ों के बेहतर बनाने के प्रयास की गए। आज बिहार में नगर निगम का चुनाव सफल पूर्वक कर लिया गया। चुनाव के रद्द किए जाने के बाद में आज चुनाव के लिए मत डाला गया। मतदाताओं ने अपनी एक एक महत्वपूर्ण वोट प्रत्याशियों के लिए डाला। जीत हार का फैसला बीस तारीख को होगा। जो ईवीएम के बॉक्स हैं, उसके अंदर सबकी किस्मतें कैद कर ली गई है। अब वक्त है सिर्फ इंतज़ार का और 20 तारीख के बाद में यह साफ होगा कि किसकी जीत और किसकी हार, किसको कितना मिला, कहाँ से वोट और किसे मिली, कहाँ से जीत। ये जनता ने जो निर्धारित किया है, जनता ने जिसे चाहा है वही होगा। और लोकतंत्र का आज एक और बिहार में खूबसूरत सुबह का शुरुआत हुआ। खूबसूरत सुबह जब जनता घरों से बाहर निकलकर एक एक वोट जो है वो जनता ने प्रत्याशियों के लिए गिराया, प्रत्याशियों के लिए समय दिया, ताकत दिया। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही सुशील कुमार मोदी को लेकर के। बिहार के पूर्व मुख्य उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी छपरा पहुंचे थे और छपरा पहुंचने से पहले आज उन्होंने एक बड़ा बयान दिया। सुशील कुमार मोदी ने कहा कि जिस तरीके से पहले रेडियो का ज़माना था, फिर डिजिटल मीडिया आज आ गई है, ऐसे में हम जो बातें कहते हैं वो बातें आज जनता के समीप पहुँच रही है, नो डाउट। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अगर पहले हम लोग कहते थे कि नीतीश कुमार जी इस्तीफा दे तो इस्तीफा नहीं मिलता था, और आज इस्तीफा की बात हम लोग कर रहे हैं क्योंकि नीतीश कुमार सब नहीं संभल रहा है बिहार और नीतीश कुमार को इस्तीफा दे देना चाहिए। सुशील कुमार मोदी ने तो यहाँ तक कह दिया कि नीतीश कुमार जी जो सत्ता की कुर्सियों को लेकर के भोगने में लगे हैं, ये नहीं किया जा सकता। आप किसी चीज़ को सर पर नहीं थोप सकते और ऐसे में इन चीज़ों के थोपे जाने और ना थोपे जाने वाले मामलों पर नई टिप्पणियों को कसा गया। सुशील कुमार मोदी ने मानो जैसे एक बार पुनः जबरदस्त हमला जो है वो किया है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है प्रिंस राज को लेकर के। प्रिंस राज ने आज पुनः एक बार फिर जो है आपको बता दें कि राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा। राज्यपाल को ज्ञापन सौंपे जाने के बाद में उन्होंने यह मांग की कि बिहार के तमाम शराब पी करके मरने वाले लोगों के घर वालों को मुआवजा दिया जाना चाहिए। चिराग पासवान के भाई पशुपति पारसनाथ के बेटे प्रिंस राज आज नए अंदाज में नजर आए और उन्होंने साफ शब्दों में एक ही बात कहा कि बिहार की सरकार जो है वो ध्वस्त हो चुकी है। राष्ट्रपति शासन लागू करने की यहाँ पर कोशिश की जानी चाहिए क्योंकि राष्ट्रपति शासन ही है जो जनता की जानों को सुरक्षित कर सकता है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है भारतीय जनता पार्टी को लेकर के। भारतीय जनता पार्टी ने अपनी बयानों को बिहार में पोस्टर और बैनरों के माध्यम से जन जन तक पहुंचाने का प्रयास करना शुरू कर दिया है। इसके साथ 2023 में होने वाले कई राज्यों की, जैसे सीमांचल समेत तमाम कई राज्यों के चुनाव में अपनी भूमिकाओं को मजबूत करने की तैयारी कर रहे हैं। अमित शाह अब सड़कों पर उतरकर जनता से अपील कर रहे हैं, जनता से वोट मांग रहे हैं, जनता से इस बारे में बता रहे हैं। सीमांचल में टीएमसी के नेताओं को तोड़कर बीजेपी ने अपने में शामिल कर लिया। इधर बीजेपी एक और बात कर रही है कि जब तक हाथों में सत्ता है तब तक सब कुछ सुरक्षित है, सत्ता जाने के बाद में सुरक्षाओं का जो भेदभाव है वो सब कुछ खत्म हो जाएगा, ऐसे चीज़ों को लेकर के बयान सामने आ रही है। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपकी एक एक प्रतिक्रियाओं का हमें बेहतर ढंग से इंतज़ार रहेगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, शेयर करना ना भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करके ज़रूर पहुँचाइएगा। Itt news के लिए दीपक कुमार सिंह की रिपोर्ट। जय हिंद।